साहब, ए साहब, एफआईआर मत कीजिए साहब, हम आपके खिलाफ, मतलब आप जो गलत कर रहे हैं उसके खिलाफ बोलेंगे भी नहीं, आप एफआईआर मत कीजिए।
सबके हाथ बंधे होते हैं, सबके हाथ में पैसे भरे होते हैं।
ऑन कैमरा डॉक्टर ने ये माना है कि अगर दवाई नहीं मिली है तो ये गलत हुआ है क्योंकि दवाई यहाँ मौजूद है। एलिगेशन क्या लगाया? उन्होंने लगाया कि अभिषेक श्रीवास्तव हो सकता है मुझे जान से मार दे, अभिषेक श्रीवास्तव मेरा किडनैपिंग करा ले, अभिषेक श्रीवास्तव कारण अस्पताल दहशत में है।
जब कोई पत्रकार किसी भी स्वास्थ्य स्वास्थ्य केंद्र में या फिर किसी अस्पताल में जा करके वहाँ की सच्चाई दिखाता है तो उस पर एफआईआर होता है और आठ दिन का जेल भी काट करके आ चुके हैं। जय हिंद दोस्तों, आप देख रहे हैं Public Prole Points और फिलहाल अभी हमारे साथ अभिषेक श्रीवास्तव हैं। वही अभिषेक श्रीवास्तव जो कि पेशे से पत्रकार हैं और कुछ दिन पहले gopalganj सदर अस्पताल में जिन्होंने ग्राउंड रिपोर्टिंग की थी, उसके बाद इन्हें जेल का सामना करना पड़ा। अभी इनको जेल का सामना क्यों करना पड़ा, इन्हीं से जानते हैं। अच्छा, क्या हुआ था उस दिन?
उस दिन क्या हुआ था, एक पत्रकार का जो बेसिक धर्म है, जो उसका कर्तव्य है, उसका पालन मैं कर रहा था। 23 फरवरी 2021 को gopalganj सदर अस्पताल में पहुंच के उस समय की जो वर्तमान स्थिति थी, जो उस समय वहां पे घटित हो रहा था, वो मैंने दिखाया था कि किस तरह से डॉक्टर साहब मौजूद नहीं हैं, लेकिन जिस जनता के टैक्स के पैसों से उनको सैलरी जाता है, वो जनता बाहर खड़े होकर इंतजार कर रही है उनका। एक 60 साल की बुजुर्ग महिला, सोचिए ना, हम 40 साल की उम्र के व्यक्ति से अगर आप पूछिएगा तो कई ऐसे व्यक्ति होंगे वो कहेंगे कि खड़े होने पर घुटने में दर्द होने लगता है 10 मिनट आधे घंटे में। वो 60 साल की बुजुर्ग महिला लगभग डेढ़ घंटे से खड़ी थी और डॉक्टर साहब देखने वाले नहीं थे, वहां के जो अधिकारी थे इस बात का जायजा लेने वाले नहीं थे कि डॉक्टर साहब क्यों नहीं बैठे हैं। वही अभिषेक श्रीवास्तव ने दिखा दिया, वही सवाल अभिषेक श्रीवास्तव ने पूछ दिया कि आखिरकार ये डॉक्टर साहब कहाँ हैं, और उसी बात का उनको दुख हुआ कि अभिषेक श्रीवास्तव के खिलाफ एफआईआर कर दिया गया।
अच्छा, एफआईआर भी बहुत तरह का हुआ, लेकिन सबसे बड़ा एक सवाल एक खड़ा होता है कि sc/st act क्यों लग गया आप पे?
sc/st act, देखिए, कहते हैं ना कि जो सच है उसको दबाने के लिए जो सामने वाला हर तरह के चीजों को आजमा ले। मतलब उन्हें लग रहा था कि अभिषेक श्रीवास्तव पे ये एलिगेशन लगाएंगे तो अभिषेक श्रीवास्तव जिंदगी भर के लिए जेल नहीं जा पाएगा, तो उनको अपने जाति का फायदा उठाने का वहां पे मौका मिला कि मेरा, मेरी जाति जो है उसके हिसाब से मैं sc/st act लगा देता हूं, जिंदगी भर जेल में सड़ जाएगा। फिर उसके बाद से अभिषेक श्रीवास्तव आके पूछेगा नहीं, किसी अधिकारी से जाके पूछेगा नहीं कि आखिरकार ये गलत क्यों हो रहा है, तो फिर कार्रवाई नहीं होगी। इस बात को समझिए, 23 फरवरी 2021 को जो दिखाया है उससे पहले कोविड का दौर चल रहा था। कोविड के दौर में कहा जा रहा था कि हर इंसान दूसरे इंसान की मदद कर रहा है, गरीब से गरीब इंसान दूसरे की मदद कर रहा है। उस वक्त gopalganj सदर अस्पताल में भ्रष्टाचार चल रहा था। उस वक्त gopalganj सदर अस्पताल में अभिषेक श्रीवास्तव ने दिखाया कि कैसे भ्रष्टाचार चल रहा है। उस वक्त मैंने दिखाया कि एक मरीज जिन्होंने अप-, जिनके पर्ची पे डॉक्टर ने दवा लिखा है, दवा लिखने के बाद उनको दवा नहीं मिलता है, वो बाहर निकलते हैं और उसके बाद से अभिषेक श्रीवास्तव के हाथ में माइक देखते हैं तो वो कहते हैं कि सर दवा नहीं मिल रहा है। फिर अभिषेक श्रीवास्तव जब कैमरा ऑन करता है तो ऑन कैमरा डॉक्टर ने ये माना है कि अगर दवाई नहीं मिली है तो ये गलत हुआ है क्योंकि दवाई यहाँ मौजूद है। उन्होंने कंपाउंडर को डांटा, उसके बाद से दवाई दिलवाया। तो अभिषेक श्रीवास्तव जो कि एक मरीज को दवा दिलवाता है, एक अभिषेक श्रीवास्तव जो कि डेढ़ घंटा बुजुर्ग महिला खड़ी रहती है और उनके लिए आवाज उठा देता है, वो अभिषेक श्रीवास्तव गलत हो जाता है। मतलब वो अभिषेक श्रीवास्तव आपके जाति को लेकर सवाल खड़ा कर देता है। अभिषेक श्रीवास्तव जिस मरीज को दवा दिलवाया उसका नाम तक नहीं जानता है। अभिषेक श्रीवास्तव जिस 60 साल की बुजुर्ग महिला के लिए आवाज उठाया उनका नाम तक नहीं जानता है। और अभिषेक श्रीवास्तव अधिकारी को जाति के ना आधार पे उनको गाली दे दिया। कमाल करते हैं साहब।
कहीं ना कहीं एक बहुत ही शर्मनाक बात है कि कहीं पे अगर कोई अस्पताल में या कहीं की सच्चाई दिखाने जाए तो पहले पता करके जाए कि वहाँ पर कौन से कास्ट के बैठे हैं, और जब कास्ट पता चलेगा तब जाकर के बैठे कि कहीं हम पे एक्ट ना लग जाए।
मतलब एफआईआर में टोटल मेंशन है, वो मैं बता देता हूं कि कौन कौन सी धाराएं हैं। देखिए इसमें जो धाराएं हैं वो 341, 353, 504, 506 ऑब्लिक चौंतीस ये आईपीसी की धाराएं हैं और उसके बाद से SC/st act लगाया गया है। मतलब इन्होंने कई दावे किए हैं। मतलब इंसान के सच को दबाने के लिए, एक पत्रकार जो सच दिखा दिया उसको दबाने के लिए जितना उनको प्रपंच लड़ना था, जितना उनको झूठा एक पूरा कहानी रचना था, सब रच दिया उन्होंने। उन्होंने एलिगेशन क्या लगाया? उन्होंने लगाया कि अभिषेक श्रीवास्तव हो सकता है मुझे जान से मार दे, अभिषेक श्रीवास्तव मेरा किडनैपिंग करा ले, अभिषेक श्रीवास्तव कारण अस्पताल दहशत में है, अभिषेक श्रीवास्तव ने उनके जाति को लेकर गाती, गाली गलौज किया है। साहब कमाल करते हैं, एक पत्रकार खबर दिखाने जाता है, एक पत्रकार किसी की आवाज उठाने जाता है और आप कहते हैं कि आपके साथ गाली गलौज कर दिया, आपको किडनैप करवा लेगा। मतलब अभिषेक श्रीवास्तव पत्रकारिता कर रहा है कि गुंडा है भाई?
और, और सबसे बड़ी बात अब यह, यह सवाल खड़ा होता है कि कोई भी पत्रकार कहीं पे किसी की समस्या कैसे दिखाए, किसी की समस्या दिखाने जाए तो खुद पर कोई और खुद पर समस्या क्यों ले ले। यहाँ पर पत्रकारिता में अब तो यही है, जहाँ तक कि इनके साथ जो घटना हुई है उसके बाद ये कोई भी पत्रकार है खुद से अंदर से सहम जाएगा कि हम कहीं का अगर सच्चाई दिखाएंगे, कहीं की कमी दिखाएंगे, कहीं का, कहीं का गलतियां दिखाएंगे तो हम पर एफआईआर हो जाएगा, हमको जेल के अंदर जाना पड़ेगा, हमारा किडनैपिंग हो जाएगा, हमें मौत के घाट उतार दिया जाएगा। क्योंकि आज आए दिनों पत्रकारों के साथ ऐसा होता रहता है।
मतलब ये, ये समझिए ना कि हम लोग पत्रकारिता करते हैं, लाखों लोगों का मुद्दा दिखाते हैं, लाखों लोगों की बातों को सरकार तक पहुंचाते हैं, और उनकी जाति कोई देखता है क्या? कोई पत्रकार ये आ, मतलब जाति देखेगा कि फलाने फलाने जाति के हैं तो फिर हम खबर दिखाएंगे। मतलब gopalganj सदर अस्पताल में अभिषेक श्रीवास्तव ने जिस खबर को कवर किया, जो महिला वहां डेढ़ घंटे से खड़ी थी, साठ साल की बुजुर्ग महिला जिनका नाम अब तक अभिषेक श्रीवास्तव को नहीं पता है, जिस खबर के कारण अभिषेक श्रीवास्तव आठ दिन जेल में रह के आ गया, इस वक्त कचहरी कोर्ट कर रहा है, इस वक्त जिस पत्रकारिता को जीवित रखने के लिए पैसे की नहीं सोचता है, वो कोर्ट में आ, कहा जाए तो वकील को पैसे दे रहा है केस लड़ने के लिए। मतलब वो जाति कैसे देख लिया सर? एक अधिकारी की जाति कैसे देख लिया? एक महिला जो पीड़ित थी उनका नाम तक अभिषेक श्रीवास्तव नहीं जानता है। जो अधिकारी मेरे पर एलिगेशन लगाए हैं उस वीडियो को देखिएगा तो मैं बार बार पूछ रहा हूं कि सर आपका परिचय क्या है, क्योंकि मुझे वाकई में उस वक्त नहीं पता था कि वो उपाधीक्षक हैं, उनका नाम फलाना है। तो मैं बार बार उनसे यही पूछ रहा हूं कि सर आपका नाम क्या है, सर आपका परिचय क्या है, सर आपका परिचय क्या है, सर आपका परिचय क्या है। वो बता ही नहीं रहे हैं। वो पूरे वीडियो में मुहावरे बोल रहे हैं, मुहावरे बोल रहे हैं। एक चीज और, वो कह रहे हैं कि ये अस्पताल मेरा है, मतलब वो बता रहे थे कि अस्पताल के मालिक हम हैं, इस हिसाब से तो केस इन पर बन जाना चाहिए। जिस हिसाब से वीडियो को देखिएगा तो कई धाराएं तो उपाधीक्षक साहब पे लग जाएगी कि आखिरकार ये कैसे किसी के साथ व्यवहार कर रहे हैं। तो कई सारी चीजें हैं, लेकिन ये आ, कह दीजिए कि एक दुखद है कि हाँ, हम मैंने एक सच के लिए हमारा जो काम है, हमारा जो कर्तव्य है, एक पत्रकार का कर्तव्य क्या है साहब, लोगों के बातों को रखना, जो गवर्नमेंट के पॉलिसीज है वो धरातल पर कितने हैं वो दिखाना।
समस्याएं दिखाना, बातों को रखना,
जो नेता कहते हैं कि हमारे पास इतना वक्त नहीं है वहां जाने के लिए, जो अधिकारी कहते हैं हमारे पास वक्त नहीं है वहां जाने के लिए, उनको दिखा देना आप अपने कैमरे के माध्यम से कि साहब देख लीजिए क्या स्थिति है। मतलब कमाल है, जो गलत करेगा वो चौड़े से केस कर देगा और जो सच दिखा देगा उसको दबाने के लिए उसके खिलाफ एफआईआर करके आप जेल में भिजवाते रहिए। ये सिस्टम का वो खोखलापन है जो खोखलेपन के कारण आठ दिन में जेल में भी रह के आया।
और कहीं ना कहीं यहाँ पर हमारे जो उप मुख्यमंत्री तेजस्वी यादव जी हैं उन पर भी कहीं ना कहीं सवाल खड़ा होता है कि जहाँ पर स्वास्थ्य व्यवस्था को लेकर के लगातार यहाँ पर आवाज़ उठता है और लगातार आवाज़ को दबाया जाता है। जब कोई पत्रकार किसी भी स्वास्थ्य, स्वास्थ्य केंद्र में या फिर किसी अस्पताल में जा करके वहाँ की सच्चाई दिखाता है तो उस पर एफआईआर होता है और आठ दिन का जेल भी स-, काट करके आ चुके हैं।
आठ दिन तो जेल रह के आ गया, लेकिन इस बात को समझिएगा कि ये जो अधिकारी या फिर जो भ्रष्ट अधिकारी हैं, जो गलत तरीके से चीजों को कर रहे होते हैं, उनको पता होता है कि एक पत्रकार जो होता है वो गरीब घर से ही होता है। अगर उसके ऊपर एलिगेशन लगाएंगे तो कोर्ट कचहरी करते करते वो थक जाएगा और उसके बाद से फिर ये पत्रकारिता छोड़ देगा। उनकी मंशा यही होती है, या फिर उनके सामने झुक जाएगा। मतलब वो चाहते हैं कि उनके सामने झुक जाए। अगर भ्रष्टाचारी है तो उनके सामने झुक के, साहब, ए साहब एफआईआर मत कीजिए साहब, हम आपके खिलाफ, मतलब आप जो गलत कर रहे हैं उसके खिलाफ बोलेंगे भी नहीं, आप एफआईआर मत कीजिए। ये यही उम्मीद कर रहे होते हैं। इनको पता होता है कि कोई अमीर घर का लड़का पत्रकारिता नहीं कर रहा होता है, क्योंकि पत्रकारिता में कई ऐसे पहलू है जिसे हम झेल रहे हैं, और इसका पहलू एक ये है कि अभिषेक श्रीवास्तव जेल जाके रह के आ चुका है, S C S T act झेल रहा हूं, इसमें हो सकता है कि अभिषेक श्रीवास्तव को आजीवन कारावास यानी कि जिंदगी भर जेल में रहना पड़े, और इसलिए क्योंकि सच दिखाने की कोशिश की, भ्रष्ट अधिकारियों के खिलाफ बोलने की कोशिश की और इस जेल में भिजवा दिया गया। कमाल है।
और और अब हमारे बिहार में या फिर कहीं पे भी ये पत्रकारिता अगर पत्रकार के साथ ऐसा होगा तो आप ना सच्चाई देख पाएंगे, ना आपको कोई भी चीज़ ग्राउंड लेवल पे दिख देखने को मिलेगा। क्योंकि अगर आप सही हैं, अगर आप जो अस्पताल के जो अधिकारी थे अगर आप सही थे तो शांतिपूर्वक सारी सच्चाई आप उनको बता देते।
नहीं, आप जांच करा लेते ना वीडियो का।
अगर वही बोल रहा हूँ,
मैं कह रहा हूं कि अगर अधिकारी सही होते, जांच करा लेते, अगर रिपोर्ट गलत होता तो अब एफआईआर कर देते कि एक गलत रिपोर्ट जारी की। मैंने मैं हाँ।
सवाल और एक सवाल और एक सवाल और कि अगर आपने वो वीडियो दिखाया, उस वीडियो की पुष्टि करने के लिए ना कोई अधिकारी आया ना कोई कार्रवाई हुआ।
हाँ। मैं डीएम के पास गया था। मैं 23 फरवरी 2021 को gopalganj सदर अस्पताल कवर किया। 25 फरवरी 2021 को gopalganj के डीएम नवल किशोर चौधरी के सामने जाकर इस सवाल को पूछा। लेकिन ये देखिए विडंबना है, डीएम साहब ने भी कहा कि आपकी रिपोर्ट गलत है। डीएम साहब ने यह जरूरी नहीं समझा, जिस देश में डिजिटल मीडिया को या डिजिटल प्लेटफॉर्म को कहा जाता है कि हमारे माननीय प्रधानमंत्री कहते हैं कि अगर कोई गलत हो रहा है तो वीडियो बना के आप पोस्ट कीजिए, उस पर कार्रवाई होगी। वहां पर एक डिजिटल मीडिया का पत्रकार, एक वेब जर्नलिस्ट जाता है, डीएम साहब से सवाल पूछता है। डीएम साहब ये नहीं कहते हैं कि हम उस वीडियो को देखेंगे और उसमें गलत होगा तो कार्रवाई करेंगे। वो कहते हैं कि नहीं, आपकी रिपोर्ट गलत है। अभिषेक श्रीवास्तव बंद दरवाजे से पत्रकारिता नहीं करता है ना। अगर बंद दरवाजे से पत्रकारिता करता तो 23 फरवरी को जब मैंने gopalganj सदर अस्पताल कवर किया उसके बाद जाके छोड़ देता। लेकिन डीएम साहब के पास इसलिए मैं गया था क्योंकि वो वीडियो वो देखे और उसके बाद से जो गलत है उसके खिलाफ कार्रवाई हो, लेकिन ऐसा कुछ नहीं हुआ। अभिषेक श्रीवास्तव का आज भी वो वीडियो पड़ा हुआ है, उसके अगर जांच कर लीजिए ना तो कई ऐसे डॉक्टर हैं जो कि सस्पेंड हो जाएंगे वहां से, उनको वहां से बर्खास्त करना पड़ेगा। जो उपाधीक्षक हैं वो लेट आए थे, उनको भी वहां से अभी जो पेंशन ले रहे हैं ना, सरकार जो पेंशन उसको उनको दे रही है, गरीब जनता के टैक्स के पैसों को उनको दिया जा रहा है, वो बंद हो जाएगा उसकी उस वीडियो की जांच होगी तो।
बस, लेकिन ये ऐसा नहीं किया जाएगा, इसे नहीं किया जाएगा कि भ्रष्ट सिस्टम में सब थोड़े थोड़े के हिस्सेदारी रहते रखते हैं। कहीं ना कहीं कहा जाए तो कहीं ना सबके हाथ बंधे होते हैं, सबके हाथ में पैसे भरे होते हैं। फिलहाल अभी हमारा ये प्रयास कैसा लगा, और किसी भी पत्रकार के साथ इस तरह की घटना होती है, किसी पत्रकार जब कोई पत्रकार कहीं पे सच्चाई दिखाने जाता है, किसी अस्पताल की जर्जर स्थिति दिखाने जाता है, तो उसको जेल जेल जाना पड़ता है।
इनको साथ देना पड़ेगा बॉस, इनको साथ देना पड़ेगा, जिसके लिए पत्रकारिता हम कर रहे हैं उनको साथ देना पड़ेगा। अगर वो साथ देंगे तो कहीं ना कहीं कहा जाता है ना कि जब साथ दीजिएगा तो कहीं गलत नहीं होगा। इसलिए आप पत्रकार के पास आते हैं कि ज़्यादा लोगों तक बात पहुंचे, फिर वो आपका साथ दे और उसके बाद से आपके साथ गलत ना हो। तो जो लोग सुन रहे हैं उनको साथ देना पड़ेगा उन पत्रकारों का, जो पत्रकार उनके लिए हमेशा खड़ा रहता है।
और फिलहाल अभी चाहूँगा इजाज़त, और आप लोगों से भी एक रिक्वेस्ट रहेगा कि इस वीडियो को इतना शेयर करें और सिर्फ शेयर नहीं करें, सपोर्ट भी करें, क्योंकि आज यही पत्रकार आपको हमेशा ग्राउंड लेवल पे आकर के खड़ा होकर के अपने जान को जोखिम में डाल करके हर देर रात तक घूमता रहता है और अपने जान को हथेली पर रख करके आपके सामने ग्राउंड रिपोर्टिंग करके कहीं की सच्चाई दिखाता है। फिलहाल चाहूँगा इजाज़त, तब तक के लिए जय हिंद।